दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे आप अपने सर, स्कूल, कॉलेज, आप अपने किसी भी फ्रेंड को आप email kaise bhej sakte hain. गाइज यदि आपका फ्रेंड कहता है आप मुझे मॉर्निंग में ईमेल करना और आपको ईमेल भेजना नहीं आता है तो उस समय आपको काफ़ी ज़्यादा बोरिंग अंदर से फील होता है। लेकिन आज की इस video में हम आप लोग को यही जानकारी देने के लिए जा रहे हैं, आप अपने mobile से आप किसी को आप email kaise bhej sakte हो। और गाइज मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, आप चाहते हो इसी तरह का टेक्निकल वीडियो देखने के लिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में जो नोटिफिकेशन बेल आएगा आप उसको भी इनेबल कर देना ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको जानकारी देता हूं। Then friend आपको सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने mobile के Gmail ऐप को आपको ओपन कर लेनी है। तो चलिए सबसे पहले मैं अपना ऐप को मैं ओपन कर लेता हूँ। यह सभी के mobile में यह एप्लीकेशन होता है, तो सिंपली आपको अपना Gmail जो है वह आपको ओपन कर लेना है। Then आपको ओपन करने के बाद सबसे ऊपर में आपको थ्री डॉट मिलेगा, तो सिंपली आप थ्री डॉट पर आप एक बार क्लिक कर देना। और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे नीचे में आपको एक सेंड का ऑप्शन मिलता है, सॉरी आपको यहाँ पर एक सेंड का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आप सेंड वाले ऑप्शन पर एक बार आप क्लिक कर देना। Then आपको नीचे में आपको एक पेंसिल का ऑप्शन मिलता है, तो आपको पेंसिल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो भी आपका ईमेल आईडी होगा यह आपको ऑटोमेटिक यहाँ पर ले लेगा, अगर नहीं लेता है तो आप यहाँ पर डाल भी सकते हो। उसके बाद आप जो भी फ्रेंड को आप ईमेल करना चाहते हो आपको यहाँ पर उसका ईमेल आईडी लिख देना है। तो चलिए मैं सिंपली एक फ्रेंड का मैं ईमेल आईडी जो है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो यहाँ पर राहुल कुमार एट सॉरी राहुल कुमार पचासी इक्कीस पचासी इक्कीस at at Gmail dot com, तो Gmail डॉट कॉम मैंने लिख दिया हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो कि इसका जो राइट ईमेल है वह यहाँ पर चला आया। तो सिंपली मैं इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। Then आपको क्लिक करने के बाद गाइज आपको क्या करनी है, आपको सिंपली नीचे में एक सब्जेक्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, तो यह सब्जेक्ट में आपको वह लिखना है जो भी आपको अपना फ्रेंड से जो भी आपका प्रॉब्लम है उसके बारे में आपको बता देना है। तो सिंपली चलिए मैं सब्जेक्ट में हम लिख देते हैं यूट्यूब, यूट्यूब चैनल सपोर्ट, तो मैं यहाँ पर सपोर्ट में लिख देता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, then आपको सबसे ऊपर में एक एरो का एक सिंबल मिल रहा है, तो सिंपली आपको एरो वाले सिंबल पर एक बार आपको क्लिक कर देना है। Then आपको क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखना है कि आपने जो भी ईमेल किया है वह उनके पास ईमेल गया है कि नहीं गया है। तो गाइज आपको इसका जानकारी लेने के लिए आपको सिंपली आपको बैक चलाना और फिर से आपको थ्री डॉट पर आपको एक बार क्लिक कर देना है।
देन आपको क्लिक करने के बाद आपको सेंट वाला जो ऑप्शन है आपको एक बार इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो राहुल कुमार, तो यह जो ईमेल जो है उनके पास चला आया है। तो सिंपली चलिए आप मैं इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। देन इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कि जो भी मैं इनको लिख कर मैं भेजा हूँ वह इनके पास जो है हमारा ईमेल जो है वह चला गया है। तो इस तरह से आप किसी भी फ्रेंड को आप ईमेल जो है वह गाइज आप आसानी से आप भेज सकते हो। और आपको कुछ भेजना है तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको नीचे में एक रिप्लाई का एक ऑप्शन मिलता है, तो आप फिर से आप उन्हें कुछ भी आप ईमेल कर सकते हो जो आपका सब्जेक्ट है जिससे आपको प्रॉब्लम है वह आप इनको अपना प्रॉब्लम बता सकते हो। जैसे मैं भेजा था यूट्यूब चैनल सपोर्ट और मैं अपना प्रोफाइल पर एक बार मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि मैंने जो मेरा जो ईमेल आईडी है वह यहाँ पर आएगा और मैंने इनको जो भी मैं अपना फ्रेंड को भेजा हूँ उसका ईमेल यहाँ पर आ रहा है और कौन सा डेट को भेजा हूँ ये भी यहाँ पर आ रहा है। तो इस तरह से आप अपने फ्रेंड को ईमेल कर सकते हो। अगर आपको गाइज वीडियो अच्छा लगा और आप चाहते हो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ऑन कर देना। धन्यवाद बॉस।